दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा काफ़ी जल्दी खत्म हो जाता है, पर डे एक जी बी, डेढ़ जी बी, दो G B data plan use करती हो, मैं आप सभी को इस वीडियो में चार अल्टीमेट tricks बताऊंगा। अगर उन चारों ट्रिक को फ़ोन में कर लोगे और आप फ़ोन में जो भी डेटा प्लान यूज़ करती हो, इंटरनेट डेटा जल्दी खत्म नहीं होगा, पूरे दिन आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा चलेगा। किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करती हो, किसी भी कंपनी का सिम यूज़ करती हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सभी फ़ोन में, सभी सिम में उन चार ट्रिक को कर सकती हो। यकीन मानना, अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाता है, जबकि आप फ़ोन में ज़्यादा वीडियोस नहीं देखती हो, गेम नहीं खेलती हो, फिर भी ख़त्म होता है, मैं आप सभी को इस वीडियो में चार ट्रिक बताऊंगा और उन चार ट्रिक को करने के बाद फ़ोन में आप जी भर के वीडियो देख सकती हो, गेम खेल सकती हो और आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा ख़त्म नहीं होगा। अगर आप जानना चाहते हो वो चार अल्टीमेट ट्रिक क्या है, जानने के लिए वीडियो को देखते रहिए और ये वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ, सभी के साथ ज़रूर से व्हाट्सएप, फेसबुक, Instagram जहां पर भी हो सके शेयर करना, ताकि उनके पास भी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके और उन्हें कुछ नया सीखने को मिले। हेलो नमस्ते, मेरा नाम है सत्या, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब channel Technical Firstpost में। चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक कर दीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कर देना और साइड में देखिए छोटा सा बेल आइकॉन है, बेल आइकॉन को दबा के ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि सबसे पहले वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके और उस वीडियो को सबसे पहले देख सको। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए, सेव इंटरनेट, ये छोटा सा कमेंट लिखकर ज़रूर से सेंड कर देना। दोस्तों, अगर आप फ़ोन में एक लिमिटेड डेटा प्लान यूज़ करते हो, एक जी बी, डेढ़ जी बी, दो जी बी जो भी डेटा प्लान यूज़ करते हो और आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा जल्दी खत्म हो जाता है, मैं आप सभी को इस वीडियो में चार अल्टीमेट ट्रिक बताऊंगा और उन चारों ट्रिक को फ़ोन में करने के बाद आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा जल्दी खत्म नहीं होगा, पूरे दिन आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा चलेगा। किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करती हो, सिम यूज़ करते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर आप फ़ोन में उन चारों ट्रिक को कर लेते हो, फ़ोन में इंटरनेट डेटा पूरे दिन चलेगा। और वो चार ट्रिक क्या है जानने के लिए वीडियो को ध्यान से देखना और समझना। और वो ट्रिक क्या है बताने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा फेसबुक अकाउंट लिंक है, ज़रूर से मुझे फेसबुक में फॉलो कर लेना। फेसबुक में बहुत सारे टिप्स एंड tricks share करता हूँ। पहला ट्रिक, सबसे पहले आपको ये जानना फ़ोन में कौन से एप्लीकेशन को सबसे ज़्यादा यूज़ करती हो, यूट्यूब यूज़ करते हो, यूट्यूब पर ज़्यादा वीडियो देखते हो, या फिर फेसबुक यूज़ करते हो, या फिर और कोई ऐसा एप्लीकेशन है जो सबसे ज़्यादा यूज़ करती हो। जैसे मैं सबसे ज़्यादा यूट्यूब यूज़ करता हूँ, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो देखता हूँ। अगर आप यूट्यूब यूज़ करती हो, यूट्यूब ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद ऊपर देखिए प्रोफाइल फोटो आइकन है, प्रोफाइल फोटो पे क्लिक कीजिए। नीचे देखिए ऑप्शन है सेटिंग्स, सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है video quality preference, video quality preference select कीजिए। और यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, video quality on mobile networks, video quality on wifi.
अगर आप mobile डेटा से इंटरनेट यूज़ करते हो और एक लिमिटेड डेटा प्लान यूज़ करते हो, यहाँ से डेटा सेवर सिलेक्ट कर लीजिए और इससे आपका बहुत ज़्यादा इंटरनेट सेव होगा और वीडियो क्वालिटी भी ख़राब नहीं होगा। अगर आप एक अनलिमिटेड वाईफाई कनेक्शन यूज़ करते हो, ऐसे में इसे ऑटो रहने दीजिए। अगर आप लिमिटेड वाईफाई प्लान यूज़ करते हो, यहाँ से भी आपको इसे डेटा सेवर सिलेक्ट कर लेना है। तो ये था पहला जो आपको यूट्यूब के अंदर करना है। ये करने के बाद फेसबुक ओपन कीजिए। फेसबुक ओपन करने के बाद ये थ्री लाइन पे क्लिक कीजिए, नीचे आइए, नीचे देखिए ऑप्शन है settings and privacy, setting and privacy select कीजिए और यहाँ से सेटिंग सिलेक्ट कीजिए। सेटिंग सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने बहुत सारे सेटिंग ऑप्शन यहाँ पर निकल कर आ जाएंगे और यहाँ पर नीचे आना है, प्रेफरेंस कैटेगरी में आइए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है मीडिया और यहाँ से मीडिया सिलेक्ट कीजिए। मीडिया सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए ऑप्शन है डेटा सेवर, यहाँ पर देखिए डेटा सेवर, इससे आपको सिलेक्ट करना है और नीचे देखिए ऑटो प्ले। आप सभी को पता ही होगा जब भी आप फेसबुक ओपन करते हो ऑटोमेटिकली वीडियो प्ले होना स्टार्ट होता है और जिस वजह से इंटरनेट डेटा यूज़ होता है। और यहाँ से आपको नेवर ऑटो प्ले वीडियोस इसे सिलेक्ट करना है। जब भी आपको जो भी वीडियो देखना हो फेसबुक में उसे आपको मैनुअली क्लिक करके वीडियो को वॉच करना होगा। अगर आप ये दोनों सेटिंग कर रहे हो यूट्यूब और फेसबुक में, इससे आपका बहुत ज़्यादा डेटा सेव हो जाएगा और यहाँ पर आपका ट्वेंटी परसेंट तक का डेटा सेव हो जाएगा, बीस परसेंट तक का डेटा सेव हो जाएगा। और ये दूसरे एप्लीकेशन में भी कर सकते हो, सभी एप्लीकेशन के अंदर आपको ये सेटिंग्स मिल जाएगा। डेटा सेवर ज़रूर से आपको सभी एप्लीकेशन के अंदर ये डेटा सेवर करना है, खास करके यूट्यूब और फेसबुक में ये सेटिंग आपको करना है। ये करने के बाद जो दूसरा ट्रिक है दोस्तों, व्हाट्सएप में आपके बहुत सारे ग्रुप्स होंगे और व्हाट्सएप के अंदर आपके पास बहुत सारे फोटो वीडियो आते होंगे और जो भी फोटो वीडियो व्हाट्सएप में आते हैं वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाता है। और वो ये ट्रिक क्या है ये देखिए, ये थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए, सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए और यहाँ से स्टोरेज एंड डेटा सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए ऑप्शन है use less data for calls, ये ऑप्शन आपको ऑन करना है। आपने देखा होगा जब भी आप व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करते हो काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट डेटा यूज़ होता है। ऑडियो कॉल में तो खास करके इतना नहीं होता है, लेकिन वीडियो कॉल में बहुत ज़्यादा इंटरनेट यूज़ होता है। तो यहाँ से आपको use less data for calls ये करना है और वीडियो क्वालिटी ख़राब नहीं होगा, लेकिन बैकग्राउंड में जो डेटा यूज़ हो रहा होगा वो यहाँ पर बंद हो जाएगा। फिर नीचे देखिए ऑप्शन है media auto download when using mobile data, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ये सभी ऑप्शन पे टिक होगा। यहाँ से आपको ये सभी ऑप्शन से अनटिक करना है, ये टिक मार्क हटा दीजिए और इससे ओके कर दीजिए। और ये करने से क्या होगा ना, जब भी आपके पास व्हाट्सएप पर कोई भी फोटो वीडियो ऑडियो डॉक्यूमेंट आएगा वो अपने आप डाउनलोड नहीं होगा, जो भी आपको डाउनलोड करना होगा वो मैनुअली आपको डाउनलोड कर लेना है। फिर यहाँ पर देखिए व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई, अगर आप अनलिमिटेड वाईफाई कनेक्शन यूज़ करते हो ऐसे में ये ऑप्शन आप ऑन कर सकते हो। अगर आप लिमिटेड वाईफाई कनेक्शन यूज़ करते हो उसमें भी रिस्ट्रिक्शन है, तो यहाँ से भी आपको ये ऑप्शन को हटा देना है, अनटिक कर दीजिए और इससे ओके कर दीजिए। जब भी व्हाट्सएप में आपके पास कोई भी फोटो वीडियो ऑडियो डॉक्यूमेंट आएगा उसे मैनुअली आपको डाउनलोड करना होगा, अपने आप व्हाट्सएप में डाउनलोड नहीं होगा। और ये दोनों सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन में चालीस परसेंट तक का डेटा सेव हो जाएगा। ये दोनों सेटिंग अगर आप कर लेते हो यूट्यूब, फेसबुक और व्हाट्सएप में चालीस परसेंट तक का डेटा सेव होगा। तो ये हो गया सेकंड ट्रिक। अभी बढ़ते हैं थर्ड ट्रिक।
और ये ट्रिक यह है कि आप पहले समझ लीजिए। दोस्तों, आप फ़ोन में बहुत सारे फ़ोटो क्लिक करते हो, वीडियो रिकॉर्ड करते हो, बहुत सारे फ़ोटो भी आप रिसीव करते हो व्हाट्सएप के ज़रिए, Instagram के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, डिफरेंट प्रोसेस हो सकते हैं। ऐसे में आपके फ़ोन में कुल मिला के जो भी फ़ोटोज़ आते हैं गैलरी में, उसका एक बैकअप बनता है। अगर आप यहाँ पर ये गूगल फोल्डर ओपन करोगे, यहाँ पर ये देखने को मिलेगा फ़ोटोज़, और ये गूगल का एप्लीकेशन है और ये फ़ोटोज़ के अंदर सारी चीज़ें बैकअप होते हैं जो भी आप डाउनलोड करते हो आपके फ़ोन की गैलरी में जो भी फ़ोटो वीडियो है। तो यहाँ पर ये प्रोफाइल फोटो आइकन पे क्लिक कीजिए, नीचे देखिए ऑप्शन है फोटो सेटिंग्स, फोटो सेटिंग्स यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है बैकअप एंड सिंक, सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर नीचे ये नीचे देखिए ऑप्शन है सेल डेटा यूजेस या फिर mobile डेटा यूजेस यहाँ पर लिखा रहेगा, सेल डेटा यूजेस यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ये अनलिमिटेड पे सिलेक्ट होगा, लेकिन आपको यहाँ से इसे तीस एम बी करना है। यहाँ पर देखना आपका अनलिमिटेड होगा, यहाँ से आपको तीस एम बी करना है, यानी हर दिन ये तीस एम बी से ज़्यादा इंटरनेट डेटा को यूज़ नहीं कर पाएगा बैकअप करने के लिए। जो भी आपके फ़ोन के गैलरी में फ़ोटो वीडियो होंगे वो तीस एम बी तक का यहाँ पर बैकअप होंगे, फिर जितना बाकी रहेगा वो कल आपको बैकअप करके यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो तीस एम बी से ज़्यादा यहाँ पर ये फ़ोटोज़ बैकअप करने के लिए इंटरनेट को यूज़ नहीं कर पाएगा। अगर आप वाईफाई से कनेक्ट हो जाती हो किसी फ्री वाईफाई से, ऐसे में वो अनलिमिटेड फिर से यहाँ पर डेटा भी सेव होगा और आपका जो बैकअप है वो बैकअप भी हो जाएगा, अपने आप होगा। अगर आप किसी वाईफाई से कनेक्ट हो जाती हो अपने आप आपके सारे फोटो वीडियो बैकअप हो जाएंगे, लेकिन अगर आप mobile डेटा से कनेक्ट हो ऐसे में यहाँ से ये तीस एम बी से ज़्यादा इंटरनेट को यूज़ नहीं कर पाएगा। और ये सेटिंग गूगल फोटोज़ में करने के बाद सेवेंटी परसेंट यहाँ पर इंटरनेट डेटा सेव हो जाएगा। सेवेंटी परसेंट यानी सत्तर परसेंट आपका इंटरनेट डेटा सेव हो जाएगा। और जो आखिरी ट्रिक है नंबर चार, और ये वीआईपी ट्रिक, वैसे चारों के चारों वीआईपी tricks हैं, लेकिन ये नंबर चार ट्रिक है, बहुत काम का ट्रिक है। दोस्तों, फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल करके यूज़ करते हो, गेम खेलते हो, आपने देखा होगा जब आप बीजीएमआई खेलते हो, पबजी खेलते हो, कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा पिंग देखने को मिलता है, कहीं ना कहीं एमएस जो पिंग होता है जिससे गेम का जो रिफ्लेक्ट होता है वो होता है वो काफ़ी हाई हो जाता है बीच बीच में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपके फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन हैं वो सभी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करते हैं। अगर आप यहाँ पर Instagram ओपन करते हो, अपने आप Instagram पर वीडियो प्ले हो जाता है, नोटिफिकेशन आता है। जब आप व्हाट्सएप को ओपन भी नहीं करते हो, व्हाट्सएप में जो भी फोटो वीडियो आते हैं वो डाउनलोड हो जाता है, बैकग्राउंड में रन करता है इस वजह से। सो आपको करना क्या है, एक छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन लिंक है, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और वीडियो के आखिर में एप्लीकेशन का नाम भी बता दूंगा, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकती हो। और एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ से आपको इसे एग्री करना है, एग्री कीजिए और ये ऑप्शन यहाँ से ऑन कर दीजिए, फिर इसे ओके कीजिए, फिर इसे ओके कीजिए और यहाँ पर डोंट आस्क अगेन यहाँ पर टिक करके इसे ओके कर देना है। और कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। नीचे देखिए सेटिंग ऑप्शन है, यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे देखिए बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे आप यहाँ से एडल्ट वेबसाइट ब्लॉक कर सकते हो। काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शंस मिलेंगे, अपने तरीके से आप ये सेटिंग भी कर सकते हो। ये एक फीचर है जो एप्लीकेशन के अंदर आपको ये फीचर मिल रहा है। एप्लीकेशन में अगर आप चाहो उसमें आप इंटरनेट को ब्लॉक कर सकते हो और सिर्फ उसी एप्लीकेशन में यहाँ पर इंटरनेट को प्रोवाइड करना है जो एप्लीकेशन आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अगर आपको बीजीएमआई खेलना है, यहाँ पर बीजीएमआई में ये ऑन रखिए, बाकी एप्लीकेशन के अंदर आपको ये ऑप्शन आपको ऑन कर देना है ताकि उन एप्लीकेशन में ये इंटरनेट वर्क ना करे। यहाँ से आप mobile डेटा को बंद कर सकते हो, यहाँ से ये वाईफाई बंद होगा और उस एप्लीकेशन में यहाँ पर इंटरनेट नहीं जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, जिससे आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा सेव होगा, क्योंकि बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन इंटरनेट डेटा को यूज़ नहीं कर पाएगा और जो भी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे होगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है उस एप्लीकेशन में फुल पावर के साथ इंटरनेट मिलेगा। और ये एप्लीकेशन लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और एप्लीकेशन का नाम भी आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए। वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का नाम है और एप्लीकेशन का नाम है इंटरनेट गार्ड सेवर फायरवॉल और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। मुझे उम्मीद है ज़रूर से आपको ये चारों ट्रिक पसंद आएंगे। यकीन माना अगर आप प्रैक्टिकली ये चारों ट्रिक को फोन में करके देखोगे आपका इंटरनेट बहुत सेव होगा और आप लंबे टाइम के लिए पूरे इंटरनेट को यूज़ कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।